Hi everyone, welcome to our channel. तो जैसा कि हम लोग यहाँ पे NCERT Solution कर रहे थे class eleventh chemistry chapter number three, तो अभी तक हम लोगों ने यहाँ पे Example-3 तक बात कर लिया था। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Example-4 की, ठीक है। तो आपने और भी वीडियोस को नहीं देखा है तो चैनल पे जाके आप लोग देख सकते हो, इसके प्रीवियस में सारा चीज़ यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो चलिए इस चीज़ को स्टार्ट करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इस चीज़ को आप लोग शेयर कीजिएगा और चैनल पे पहली बार विजिट किए तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आपको जो है रेगुलर अपडेट मिलता रहे जब भी मैं यहाँ पे वीडियो को अपलोड करूँगा, ठीक है। और केमिस्ट्री से जो भी यहाँ पे आपको NCERT Solution वगैरह मिलता रहता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो है हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो है क्वेश्चन देख सकते हो, क्वेश्चन नंबर जो Example-4 है कुछ इस तरीके से कहता है। तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं, उसके बाद आंसर की ओर बढ़ेंगे। तो क्वेश्चन आपका कहता है कि considering the atomic number, atomic number को कंसीडर करना है जो आपका उसको मानना है, and position in the periodic table, ठीक है। जो भी आपका यहाँ पे कुछ एलिमेंट दिया जाएगा तो उसमें आपको उसका एटॉमिक नंबर कंसीडर करना है, खुद में वहाँ पे सोचना है और उसके पोजीशन को जो है पीरियोडिक टेबल में समझना है कि किस तरीके से वहाँ पे अरेंज किया गया है। और उसके बाद फिर अरेंज द फॉलोइंग एलिमेंट्स, जो एलिमेंट आपको दिया गया उसको अरेंज करना है in the increasing order of metallic character, ठीक है। उसके मेटालिक कैरेक्टर के इंक्रीजिंग ऑर्डर में, इंक्रीजिंग ऑर्डर कहने का मतलब क्या हुआ, जो सबसे छोटा होगा उसका हम लोग पहले लिखेंगे, उसके बाद जो आगे जैसे बढ़ता जाएगा इंक्रीज करता जाएगा उसको हम लोग लिखेंगे, ठीक है। इंक्रीजिंग ऑर्डर बेसिकली आपको पता होता है कि लोवेस्ट से हाईएस्ट की ओर जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एलिमेंट जो है, और बेसिकली यहाँ पे याद रखिएगा मेटालिक कैरेक्टर के बारे में पूछा गया है, और एलिमेंट आपका यहाँ पे दिया गया है silicon, beryllium, magnesium, sodium, phosphorus, ठीक है। तो ये चीज़ आपका यहाँ पे दिया गया है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि मेटालिक कैरेक्टर का क्या ऑर्डर हो सकता है जब हम लोग पीरियोडिक टेबल में उसको अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे आंसर आपका कुछ इस तरीके से हमने लिखा है, इस चीज़ को आप लोग यहाँ पे देखिए। आंसर की अब हम लोग बात करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग जैसा कि आपने चैप्टर को पढ़ा होगा तो आपने ये चीज़ पढ़ा होगा कि एज वी नो दैट, जैसा कि हम लोग जानते हैं metallic character increases down a group. जब हम लोग ग्रुप की ओर डाउन जाते हैं, डाउन द ग्रुप हम लोग बोल सकते हैं, ऊपर से नीचे की ओर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि मेटालिक कैरेक्टर जो होता है वो इंक्रीज करता है, ठीक है। एक ग्रुप से अगर दूसरे ग्रुप की ओर, जो कि डाउन द ग्रुप अगर जाते हैं तो वहाँ पे मेटालिक कैरेक्टर जो है वो इंक्रीज करता है।
And decreases along a period as we move from left to right. और जैसा कि आपको पता है कि पीरियड किधर से होता है, लेफ्ट टू राइट होता है पीरियोडिक टेबल में। तो जब हम लोग पीरियड की तरफ जाते हैं तो वहाँ पे मेटालिक जो कैरेक्टर है वो क्या होता है, डिक्रीज होता है। लेकिन जब हम लोग ग्रुप की ओर नीचे जाते हैं तो वहाँ पे जो मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज होता है। तो यहाँ पे the order of increasing metallic character is, तो यहाँ पे ऑर्डर तो हमने कुछ इस तरीके से बना दिया है। ये चीज़ आपको NCERT के बुक में भी सारा चीज़ तो यहाँ पे अवेलेबल मिल भी जाता है एग्जाम्पल का, ठीक है, सॉल्यूशन। लेकिन किस तरीके से आया है उस चीज़ को ही ना हम लोग यहाँ पे जान रहे हैं। तो ये तो आपका कुछ इस तरीके से इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपका इसका ऑर्डर आ गया। सबसे कम यहाँ पे फॉस्फोरस का होगा, फिर सिलिकॉन का, फिर बेरिलियम, फिर मैग्नीशियम, तब जाके सोडियम का, जो कि सबसे ज़्यादा मेटालिक कैरेक्टर होता है, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पे कुछ इस तरीके से होता है। तो सबसे पहला चीज़ तो हम लोग को पता चल गया कि मेटालिक कैरेक्टर का कहीं भी अगर बात किया जाए तो उसमें हम लोग जानते हैं कि मेटालिक कैरेक्टर जब हम लोग डाउन ग्रुप जाते हैं तो वहाँ पे क्या करता है, इंक्रीज होता है मेटालिक कैरेक्टर। लेकिन वहीं अगर बात किया जाए हम लोग पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो वहाँ पे जो मेटालिक कैरेक्टर वो डिक्रीज करता है। तो इस चीज़ को यहाँ पे जो ओवरऑल बात हो रहा है, यहाँ पे जो आपका ऑर्डर बन रहा है, तो इसी चीज़ को समझाने के लिए हमने यहाँ पे इस चीज़ को अप्लाई किया। जो भी एलिमेंट है उसको हमने उसके ग्रुप और पीरियड में रखा है। तो इसमें यहाँ पे सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि इधर तो हमारा जो है पीरियड में यहाँ पे एलिमेंट को दिखाया गया, ऊपर से नीचे यहाँ पे ग्रुप में इस चीज़ को दिखाया गया। तो ये तो हमारा फर्स्ट ग्रुप हो गया, ये सेकेंड ग्रुप हो गया, ये फोर्टीन, ये फिफ्टीन। तो ये फर्स्ट, सेकेंड, फोर्टीन और फिफ्टीन यहाँ पे मैंने कैसे लिया है, वो चीज़ यहाँ पे जो एलिमेंट आपका यहाँ पे दिया गया क्वेश्चन में उसी के आधार पर मैंने लिया है, ठीक है। जहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि फॉस्फोरस और सिलिकॉन, तो ये चीज़ आपका जो है ग्रुप फोर्टीन और फिफ्टीन का यहाँ पे एलिमेंट हो जाएगा। और इसी तरीके से अगर यहाँ पे बात किया जाए बेरिलियम, मैग्नीशियम और सोडियम का, तो ये चीज़ यहाँ पे ग्रुप का अगर बात करें तो ग्रुप वन और टू का एलिमेंट है। इस चीज़ को आपने पीरियोडिक टेबल में देखा होगा। इसको आप लोग, अगर आप लोगों को लगता है ऐसा कि यहाँ पे कुछ भी डाउट, तो आप लोग पीरियोडिक टेबल को ओपन कीजिए और उसमें देखिए ये जो ऑर्डर आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो ग्रुप वन में है इसमें आपको यहाँ पे इसका थर्ड पीरियड, ये जो यहाँ पे सेकेंड और थर्ड दिखा रहा है ये चीज़ आपका पीरियड दिखा रहा है, क्योंकि पीरियड इधर जाता है और ग्रुप आपका ऊपर से नीचे की ओर आता है। इस चीज़ को तो आपने ऑब्जर्व किया होगा जब चैप्टर पढ़ा है तो। तो यहाँ पे हम लोग उस चीज़ को देखेंगे कि ये जो ऑर्डर आया है उसको हम लोग कैसे यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ तो यहाँ पे जो भी एलिमेंट आपका दिया गया उसका हमने ग्रुप और पीरियड यहाँ पे जो है डिफाइन कर चुका है, जो कि यहाँ पे ये जो है हमारा ऊपर का ये चीज़ आपको ग्रुप दिखा रहा है, ये जो सेकेंड और थर्ड है वो यहाँ पे पीरियड का दिखा रहा है। मतलब अगर बात किया जाए, अगर यहीं पे हम लोग बेरिलियम की बात करें तो ये हमारा ग्रुप में तो सेकेंड है और यहाँ पे पीरियड में भी सेकेंड है। लेकिन अगर यहाँ पे इन सभी का बात करें तो इन सभी एलिमेंट के लिए जो इसका पीरियड नंबर है वो चीज़ तो आपका यहाँ पे थ्री मिलेगा, लेकिन यहाँ पे इसका ग्रुप जो है वो डिफरेंट डिफरेंट होगा, जिसमें जिसमें यहाँ पे सोडियम का वन हो जाएगा, मैग्नीशियम का टू हो जाएगा ग्रुप और सिलिकॉन का फोर्टीन, फास्फोरस का फिफ्टीन, ठीक है। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे इसका ग्रुप और पीरियड को डिफाइन कर दिया। तो यहाँ पे इसको हम लोग देख रहे हैं इसका ऑर्डर किस तरीके से। तो मेटालिक कैरेक्टर में हम लोग क्या पढ़ें कि जब हम लोग डाउन द ग्रुप जाते हैं तो मेटालिक कैरेक्टर क्या होता है, इंक्रीज करता है, मतलब ऊपर से नीचे जब आ रहे हैं तो यहाँ पे मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज कर रहा है। तो यहाँ पे इस डायग्राम को आप लोग देखोगे तो यहाँ पे एक एलिमेंट जो है फर्स्ट ग्रुप का और ये जो नीचे का है उसमें हम लोग देखें तो यहाँ से बेरिलियम जो है सबसे ऊपर में है, उसके बाद नीचे ये चीज़ है, मैग्नीशियम का बात कर रहे हैं हम लोग। तो ये तो है यहाँ पे हमारा नीचे ग्रुप वाला है और ये ऊपर का ग्रुप वाला है। तो डाउन द ग्रुप हम लोग जब आते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, इंक्रीज करता है। मतलब अगर यहाँ पे बेरिलियम होगा और मैग्नीशियम की बात करेंगे तो मैग्नीशियम का मेटालिक करेक्टर जो है ज़्यादा होगा बेरिलियम से। ये चीज़ तो यहाँ पे कंफर्म हो रहा है, मतलब बेरिलियम का जो है इन सभी से तो यहाँ पे सबसे कम होने वाला है, ठीक है। इस चीज़ को हम लोग देख लिए। अब यहाँ पे फिर क्या कहा गया है कि जब हम लोग अलोंग द पीरियड जाते हैं इधर तो यहाँ पे क्या होता है, डिक्रीज करता है। तो इसमें जो हमारा जब हम लोग पीरियड की बात करेंगे तो यहाँ तो एक ही एलिमेंट, अगर इसमें और एलिमेंट यहाँ पे अवेलेबल रहता उसके वहाँ पे पीरियड में, तब हम लोग उसको कंपेयर करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो है एक ही एलिमेंट है, इसलिए हम लोग उसको यहाँ पे बात नहीं करने वाले। जो नीचे में हमारा है, क्योंकि यहाँ पे चारों जो है यहाँ पे पीरियड का एलिमेंट है, तो उसमें हम लोग उसको कंपेयर करेंगे। तो इसमें बताया गया है कि जब हम लोग इस पे लेफ़्ट टू राइट जाते हैं तो वहाँ पे डिक्रीज़ करता है। ये चीज़ तो हम लोग यहाँ पे जान चुके हैं, यहाँ पे हम लोग देखें इस चीज़ को, ठीक है। तो यही अगर बात करें तो यहाँ पे फास्फोरस का क्या होगा, सबसे कम हो जाएगा, क्योंकि इधर से इधर जो डिक्रीज़ कर रहा है, और सोडियम का सबसे ज़्यादा होगा। लेकिन एक चीज़ हम लोग ये भी जाने कि बेरिलियम का जो है, जो ग्रुप वहाँ पे ऊपर में यहाँ पे दिखाया गया और ये नीचे का है, तो इसका तो सबसे कम रहेगा और इसका सबसे ज़्यादा है। जो नीचे वाला यहाँ पे ग्रुप का बात किया जाए, ग्रुप और पीरियड इसमें हम लोग दोनों देख सकते हैं। तो इस चीज़ का बात कर रहे हैं तो यहाँ पे जब हम लोग इंक्रीजिंग ऑर्डर की बात करेंगे तो जो यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पे कह सकते हैं एक तरीके से, क्योंकि इसका तो यहाँ पे सबसे कम है, इसका ज़्यादा है, तो सबसे पहले इसी का हम लोग ऑर्डर यहाँ पे हम लोग लिखने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले कम जो होता है वो फास्फोरस का होता है, और फिर सिलिकॉन का, फिर मैग्नीशियम का, फिर सोडियम का। लेकिन यहाँ पे ये सारा चीज़ तो आप लोगों को देखने को मिलेगा, लेकिन इससे जो है ये चीज़ यहाँ पे मैग्नीशियम जो है ज़्यादा हो जा रहा है, मेटालिक कैरेक्टर मैग्नीशियम का ज़्यादा हो रहा है और बेरिलियम का कम हो रहा है, जिसके कारण यहाँ पे थर्ड नंबर में ये चीज़ आ जा रहा है। सबसे पह-, पहले तो अगर देखें तो इन दोनों में यहाँ पे फास्फोरस का सबसे कम हो जाएगा, फिर सिलिकॉन का, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सोडियम मैग्नीशियम की बात अगर करें तो इसमें तो यहाँ पे मैग्नीशियम का कम होगा, फिर सोडियम का कम होगा, लेकिन यहाँ पे मैग्नीशियम से भी कम किसका हो रहा है, बेरिलियम का, क्योंकि वो ऊपर से नीचे आ रहा है, तो बेरिलियम का तो यहाँ पे कम हुआ है ना, और मैग्नीशियम का जो है सबसे ज़्यादा है, इसीलिए फिर यहाँ पे जो है सबसे पहले बेरिलियम को हम लोग लिखेंगे, क्योंकि कम से हम लोग ज़्यादा जा रहे हैं, ठीक है। तब उसके बाद यहाँ मैग्नीशियम, फिर सोडियम, मतलब यहाँ पे जो अगर इसका ऑर्डर चलेगा वो ये चीज़ तो यहाँ पे ग्रुप के वजह से जो है बेरिलियम सबसे पीछे गया, और ये चीज़ यहाँ पे जो भी एलिमेंट इसके मैग्नीशियम के कारण, क्योंकि मैग्नीशियम जो है ऊपर से नीचे जब आ रहे हैं ग्रुप में तो मैग्नीशियम का जो मेटालिक कैरेक्टर ज़्यादा हो रहा है, जिसके कारण इन सभी को तो सबसे पहले लेंगे और ये हमारा पीरियड थर्ड में आ रहा है। और पीरियड में हम लोग जाने थे कि जब हम लोग लेफ़्ट टू राइट जाते हैं तो डिक्रीज करता है, तो सबसे पहले तो इसका हो जाएगा, छोटा से बड़ा जा रहे हैं, सिलिकॉन हो जाएगा, फिर मैग्नीशियम का होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे मैग्नीशियम से भी कम हो जा रहा है किसका, बेरिलियम का, ठीक है, जिसके कारण बेरिलियम आपका जो यहाँ पे थर्ड नंबर में आ गया, और फिर मैग्नीशियम और फिर सोडियम। इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए, मेरे बातों को समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। वीडियो को नहीं समझ में आता तो एक बार पीछे थोड़ा सा कीजिए, फिर से उस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो बस यही ऑब्जर्वेशन आप लोगों को करवाना था, इसलिए मैंने इस लेक्चर को इतना ज़्यादा लंबा किया, ठीक है। ज़्यादा कुछ नहीं है, ऊपर से नीचे आए तो मैग्नीशियम का जो है ज़्यादा हुआ, बेरिलियम का कम हुआ, और ये सारा एक ही पीरियड में यहाँ पे एलिमेंट है, इसलिए अगर यहाँ पे कोई भी एलिमेंट रहता और ज़्यादा तब उसमें ऑर्डर कुछ और हो जाता, लेकिन यहाँ पे कुछ वैसा है नहीं, जिसके कारण यहाँ पे इन सभी में सबसे पहले कंपेयर करके रखना है। उसके बाद इससे अगर कोई वहाँ पे छट जाता है तब जाके हमारा ऑर्डर आगे पीछे हो सकता है। तो इस चीज़ को मैंने एक्सप्लेन किया है, इसको देखिए आप लोग अच्छे तरीके से, आपको समझ में ज़रूर आएगा, ठीक है। और बस यही आपका यहाँ पे आंसर कुछ इस तरीके से रीजन के लिए यहाँ पे समझाने के लिए मैंने इस चीज़ को यूज किया है, आप लोग इस चीज़ का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है। तो आशा करते हैं ये चीज़ आपको समझ में आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा इसी को शेयर कीजिएगा आप लोग, और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं, मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, और बस बने रहिए चैनल पर आप लोग।